भारत में बड़ी फैमिली कारों की अच्छी डिमांड है और आपके लिए केई SUV और MPB विकल्प मौजूद है और अब आने वाले समय में सेवन सीटर कार सेगमेंट में मारूती सुजू की टोयटा, किया मोटर्स, हुंडई मोटर्स, हौंडा, एसकोड़ा निशान और रेनोड के साथ साथ सिट्रोन जैसी कंपनिया भी नई SUV या MPB लाँच करने की तैयारी में हैं और अगर आप भी इन दिनों अपने लिए नई सेवन सीटर कार खरीदने का प्लान बना रहे हैं तो पहले देख लें कि क्या अलग-अलग कंपनिया आने वाले समय में अपनी SUV और MPB को कुछ खास फीचर्स के साथ लाने की तैयारी में हैं और सब से पहले बात करें तो यटा मोटर्स की तो यटा मोटर्स इंडिया आने वाले समय में अपनी 7-seater कार पॉर्टफोलियों को और भी मजबूत करने के लिए तयार है और इसी प्रयास में कंपनी आने वाले समय में C सेगम distraction में एक नई MPB लाने की कोषिश में है हलाकि premium segment में already company के पास powerful innova crista available है लेकिन mid family budget में अब company एक 7-seater car लाने वाली है और इसे भी mild hybrid और electric power train के साथ पेश किया जाएगा और इसी के साथ Toyota Romeo नाम से किफायती 7-seater car launch करने की त्यारी में है जो आपको काफी हद तक मारूती सुजू की artica की याद दिलाने वाली है क्योंकि इसका price segment में artica जैसे ही होने वाला है और खास तोर से इस MPV को Toyota Motor CNG options में भी पेश करने वाला है इसके अलावा Toyota जल्द ही next generation की innova launch करने वाला है और मारूती सुजू की आने वाले समय में C segment में नई 7-seater car लाने वाली है जो look और feature में Grand Vitara SUV जैसी होगी लेकिन price इसका काफी कम होने वाला है और Hyundai Motors भी जल्द ही भारत में एक किफायती 7-seater car लाने वाली है जिसको मुकावला मारूती अर्टी का और Kia केरिन जैसी गाडियों से होने वाला है और Honda Motors आने वाले समय में Hyundai Alcazar, Tata Safari जैसी SUV को टक कर देने के लिए एक नई 7-seater SUV लेकर आने वाला है और next generation की Kia Motors की भी एक 7-seater आने वाली है और इसी के साथ निशान, Renault, Citron जैसी कमपनिया भी आने वाले कुस टाइम में अपनी किफायती 7-seater काने भारते बाजार में पेश करने वाली है क्योंकि खास्तोर से फैमिली बजट के सेग्मेंट में जहांपर ट्राइबर जैसी गाडिया पेश की गई और उनकी डिमांड को देखने के बाद सभी कमपनिया इस पोर्टफोलियो को विस्तार करने की तयारी में है यानि कम बजट में 7-seater का options देने वाली है जिसमें देश की top automobiles कमपनिया शामिर है तो customers के लिए काफी good news है कि आप चाहें तो Toyota या फिर Nissan या इसका लावा Hyundai या फिर Maruti की all new 7-seater purchase कर पाएंगे जो family budget के अंदर fit होने वाली है साथी world class features और look के साथ में available होंगी और इसमें भी Honda Motors की launch होने वाली 7-seater SUV बहुती शानदार होने वाली है जिसमें 6-seater और 7-seater दोनों का विकल्प होगा इंजन की बात करें तो 1.5-liter का naturally aspirated और 1.5-liter का diesel engine साथी turbo का विकल्प भी available होने वाला है अधने features की बात करें जिसमें hybrid का setup मिलने वाला है जैसे कि Honda Motors ने अपनी Honda City के अंदर दिया है यानि की mileage भी mid-size SUV का काफी शानदार होगा और लोग इसे petrol variant में purchase करने पर भी hybrid के कारण काफी अच्छे mileage के साथ purchase कर पाएंगे साथ में इसमें Adas का world class features होगा और Honda Motors की ये compact SUV Amaze के plate farm पर based होने वाली है तो mid price segment के अंदर ही इस गाड़ी को launch किया जा रहा है तो जल्द ही launch होने वाली 7-seater segment में देश की top automobiles company की इन MPB और SUV गाड़ीों का आप इंतजार कर सकते हैं और comments में लिख सकते हैं कि आप 7-seater या फिर 5-seater किस गाड़ी को purchase करने का plan बना रहे हैं मिलते हैं next automobiles news update के साथ नमशकार दोस्तों और अगर आप भी अपने द्वारा यूज की जारी गाड़ीों के बारे में अपने long time experience चैनल पर सभी सब्सक्राइबर के साथ share करना चाते हैं instagram पर message कीजिए हमारी टीम आपसे contact करेगी और हम आपके पास visit करेंगे और आपकी information सभी सब्सक्राइबर के साथ lively चैनल पर share की जाएगे